आप देख रहे हैं दखल न्यूज शीरा दिख्षित का चुनाव लड़ने से इंकार मायवत्ती का भी एलान लोग सबाचुनाव नहीं लड़ेंगी बीजेपी निताओं की केंदरी नितरत को दोटू बोपाल से लोकल निता को दें टिकेट मद्द प्रदेश के तक्काले इन मंत्री लिखिराव कावरे की हत्या में में शामिल महिलना नकसली जमना एंकाउंटर में धेश प्रदेश हाई कोट से कमलना सरगार को जटका शेक्षन संथानों में ओवी स्थी के 27 प्रतिशत आरक्षन पर रोग और प्रदानमंती नरेन मोदी के जीवन पर बंगे फिल्म की चर्चा फिल्म पाश अप्रेट होगी रिलीस नमस्कार मैं हूँ अन्राग आप देख रहे हैं दखल निउस अब ख़बरें विश्तार से बीएसपी सुप्रीमों मायवती ने बड़ा एलान किया है कि वे इस बार लोग सभा चुनाव नहीं लड़ेंगी हाला कि उन्होंने ये भी कहा है कि यदी जरूरत पड़ी और बाद में समीकरान बदले तो वे किसी भी सीट को खाली करवा कर चुनाव लड़ लेंगी बहुजन समाच पार्टी की सुप्रीमों मायवती ने कहा कि वे लोग सभा का चुनाव नहीं लड़ेंगी मायवती चाहती है कि वे इस बार अपने सांसादों की संक्या बढ़ाएं और खुद चुनाव ना लड़ें सापा के प्रमुक प्रवक्ता राजेंद्र चौधी ने भी इसकी पुष्टी की है बासापा की करीब घंटे भर चली बैठक में मायवती गडबंदन की निचले स्तर पर स्विकारिता वा अचार सहीता के पालन करने को लेकर चिंतित दिखी उन्होंने कहा कि तीनों दलों के समर्थकों को आपसी मतभेद और गिले शिक्वे भूल कर जी जान से अहंकारी वर जातिवाद भाजपास सरकार को हराने के लिए काम करना है मायवती ने दावा किया है कि गड़बंदन को सर्व समाज का भारी समर्थर मिल रहा है बदले राजनेतिक माहौल में तन मंधन से चुनाव जीतने की तैयारी करना बेहत जरूरी है ताकि सत्ता की मास्टर चाबी प्राप्त की जा सके मायवती ने कॉंग्रेस को धोकेबाज बताती हुए नाराज़की तो जताई ही लेकिन भाजपा पर कहीं ज्यादा हमला वर ही इसे मैं लोगसभा चुनाव को लेके हर तरफ तरह तरह की खबरे आ रही है मासम की तरह लोगसभा चुनाव की गर्मी भी तेज हो रही है 11 अपरेल को होने वाले पहले चरण की वोटिंग के लिए नामांका दाखिल करने का क्रम शुरू हो गया है कई पार्टियां प्रत्याशियों के नाम तक तैकर चुकी है इस बीच दिल्ली में कॉंग्रेस यहत्या नहीं कर पा रही है कि चुनाव मैदान में किस-किस को उतारा जाए वही कुछ अन्य बड़े नेताओं ने इसके लिए राहुल गांधी को चिठी भी लिग दी है प्रेंका गांधी का यूपी दौरा टेजी से जारी है इस दौरे के बीच वो मिर्जापूर पहुची जहां उन्होंने डेवी विंद्यावासनी के मंदिर में पूजा की साथ ही ख्वाजा जनाब इसलाम चिष्टी की दरगा पर चाधर भी चड़ाई वहीं दूसरी और हरियाना सरकार के मंतरी अनिल विज ने कॉंग्रेस कारिकरताओं को सला दी है कि वे अपने नाम के आगे पपू लगा लें अनिल विज ने इसी संबन में बयान दिया है मद्वपर्दिश के तत्कालीन मंतरी लिखी राम कामरे की हत्या में शामेल महिला नक्सली जमना को पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिल हुई है पुलिस ने नक्सली मुद्वेड में कुख्यात महिला नक्सली जमना को मार गिराया है इस पर आठ लाक का इनाम था जमना टांडा दमल एरिया कमेटी की सचिफ थी पुलिस को मिली सूजना पर गाता पारा थाने के भावे के जंगल में जब मुद्वेड हुई तो जमना ने कारबाइन मशीन गंज से फाइरिंग की लेकिन मुद्वेड में जवानों ने महिला नक्सली को धेर कर दिया मुद्वेड इस्थल के पास से नक्सली के दैनिक उपयोग की चीजे और नक्सली साहित बरामद हुआ नक्सली जमना मद्वर्देश के तक कालीन परिवाहन मंत्री लिखी राम कावरे की हत्या में शामिल थी 1998 में नक्सली के किरनापुर में घर के बाहर लिखी राम कावरे की हत्या कर दी थी जमना 1994 में नक्सल संगठन में शामिल हुई और जमना का मद्वर्देश और 36 गड़ की सीमा में आतंग था मद्वर्देश हाई कोट ने शिक्ष्ण संथानों में OBC के 27 फीजदी आरक्षन पर रोक लगा दिया है हाई कोट ने इस मामले में राज सरकार और DME को भी नोटिस जारी किया है अदालत के इस निर्देश से कमलना सरकार को बढ़ा जटका लगा है जस्टिस आरेस जावा संजदिवेदी की खंट पीट ने अपने आदेश में कहा कि 25 मार्ट से होने वाली MBBS की काउंसलिंग OBC के 14 प्रतीशत आरक्षन के आधार पर की जाएगी जबलपुर निवासी, असिता दुबे, भुपाल निवासी, रिचापांडे और सुमन सिंग की ओड से दायर याचिका में कहा गया कि संविधान के अनुछेट 16 में प्रावधान है कि SC-ST OBC को मिला कर आरक्षन 50 प्रतीशत से ज्यादा नहीं होना चाहिए वर्तमान में SC को 16 प्रतीशत, ST को 20 और OBC को 14 प्रतीशत आरक्षन मिल रहा है मदप्रदेश सरकार ने 8 मार्च को अध्यदेश जारी कर OBC का आरक्षन 14 प्रतीशत से बढ़ा कर 27 कर दिया है जो की असम्यदानिक है, हाई कोट ने इस मामले में राज सरकार और DME को भी नोटिस जारी किया है कॉंग्रेस के OBC नेता लोग सभाचुनाव में अपने प्रदेश सरकार के OBC आरक्षन के मुद्दे को जनता के बीच ले जाने की तैयारी कर रहे हैं वे अब लोग सभाचुनाव में भी आबादी के अधार पर अपने जीतने वाले नेताओं के लिए टिकेट की दावेदारी में भी जुटे हैं हाई कोट द्वारा लगाई गई रोग से इनहें अब बड़ा जटका लगा है अन्य पिश्डा वर्ग को 27 प्रतीशत आरक्षन दिया जाने को कई लोग पहले ही गैर कानूनी बदा चुके हैं इनका मानना है कि सुप्रीम कोट के दिशा निर्देशों के अनुसार आरक्षन 50 फीसिदी से ज़्यादा किसी भी सूरत में नहीं हो सकता है प्रदेश में पहले से अनुसूचित जाती और जन्जातियों को 36 प्रतीशत आरक्षन दिया जा रहा है ओवी से आरक्षन 14 प्रतीशत था जिसे बढ़ा कर कमलना सरकार ने 27 प्रतीशत कर दिया था आरक्षन हमेशा से ही विवात का विशेराय और आमनों की मांग रही है कि आरक्षन आर्थिक आधार पे होना चाहिए फिलाल वक्त हो गया एक ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा आप देख रहे है दखल न्यूज़ मैं कोस्ट कार्ड नहीं पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नजर है आम नौट अ स्नाइपर पर देश के दुश्मनों को बेज़िजक शूट कर सकती हूँ मैं कोई पुलिस या आर्मी आफिसर नहीं पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछता आज मैं अच्छी दरह से कर सकता हूँ ये कोई चेक पॉस्ट नहीं पर यहां से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ मैं कम्प्यूटर से गुश्पैट करने वाले आतंक वादियों को अपने हाथों से रोक सकता हूँ कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी ओहदे या तजुर्वे की जरुरत नहीं जहां हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएं देश का सच्चा सिपाही बने जैहिंद आप देख रहे हैं तखली ब्रिक के बाद आपका स्वागत है अब बात प्रधानमंती नरेन मोदी की प्रधानमंती नरेन मोदी के जीवन पर बन रही फिल्म पीम नरेन मोदी लगातार चर्चा में है सोशल मीडिया में यारोप भी लगा जा रहे हैं कि PM नरेंद मोदी फिल्म के जरीए लोगसभा चुनाओ 2019 में BJP को फाइदा पहुशाने की कोशिश की जा रही है फिल्म 5 अपरेल को रिलीज होगी PM नरेंद मोदी को लोगसभा चुनाओ 2019 के फिल्म 5 अपरेल को रिलीज किया जाएगा मेकर्स ने फिल्म का दूसरा पोस्टर जारी कर दिया है विवेक ओबराई नरेंद मोदी की भूमी का निभा रहे हैं लोगसभा के चुनाओ मौसम में रिलीज हो रही PM नरेंद मोदी की बायोपिक के दूसरे पोस्टर में संदेश दिया गया है कि देश भक्ती ही मेरी शक्ती है 18 मार्श को PM नरेंद मोदी में विवेक ओबराई के 9 लुक जारी किये गए है PM नरेंद मोदी बायोपिक में फिल्म की कहानी नरेज मोदी के संघर्ष और पी-म बनने तक के सफर को दिखाया जाएगा फिल्म में मरुज जोशी भाजपा अध्यक्ष अमिश्या की भूमिका में नज़र आएंगे वोमन इरानी प्रसिद बिजनसमेन रतन टाटा का रोल प्ले कर रहे हैं इसके अलावा फिल्म में डर्शन कुमार प्रशान नाराएन जरीना बहाव बर्खा विष्ट सेन गुपता अंजन शिवास्तव यतीन कार्रेकर राजिंद्र गुपता और अक्षत आर्श सलूजा जैसे सितारे भी नज़र आएंगे अस्पताल से बच्चा चोरी होने की ख़बर ने सब को सकते मिला दिया है अलगन अस्पताल से एक नवज़ाद बच्चे की चोरी का मामला सामने आया है सुलोचना नाम की महिला ने एक बेटे को जन्म दिया था बच्चा चोर इतना शातिर था कि तीन घंटे के भीतरी परिवार और अस्पताल की आँग में धूल जोग कर उसने बच्चे को चुरा लिया हाला कि इस मामले का खुलासा हुआ और बच्चा मिल गया है आपको बता दें कि बच्चा चुराने वाली कोई और नहीं एक महिला है जिसने पीली साडी पहन रखी थी उसकी उम्र लगभक 30 साल की है यह महिला इतनी शातिर थी कि बच्चे की मां के पास बैट कर दोस्ती की कहां वो अस्पताल में अपने परिचत मरीश को देखने आई है उसके भरोसे बच्चे की मां बैट से उठकर बाहर गई साथ में पडोस की महिला भी कुछ मिनिट के लिए शौल लेने बाहर निकली इनहीं चंद मिन्टों में पीली साड़ी वाली महिला बच्चे को लेकर चंपत हो गई यह हाथसा जबलपूर के लेडी एलगिन अस्पताल में हुआ जिससे पूरे अस्पताल में अफरा तफरी मज़ गई दरसल आज दो पहर दो बजे के लगभग कटिया थाना में रहने वाली सुलोचना ने अपने सुभा अस्पताल में एक बेटे को जम दिया वाड नमबर दो में बैड नमबर एक पर मा और नवजात को रखा गया इसी बैड से महिला ने बच्चा चुरा लिया जब तक सुलोचना और अन्यमरेच चिलाते महिला बच्चा लेकर फरार हो गई जो नवजात को लेकर टीजी से पूल नमबर एक की तरफ निकली लेकिन यह चोर काम्याब नहीं हो पाए और पुलिस की मुस्तेदी से नवजाद बच्चा फिर अपनी मा की गोद में पहुच गया पुलिस ने आरोपी महिला को भी पकड़ लिया है नवजाद को अगवा करने में महिला की मदित एलगेन अस्पताल की सफाई करमचारी प्रभाने की थी प्रभाई एलगेन अस्पताल परिसर में इस्थेत क्वार्टर में रहती है पुलिस ने उसे भी हिरासत में ले लिया है दरवा की पहले भी अस्पताल में कई शिकायते हुई है मरीजों से पैसे वसूलने के मामले में शिकायत मिलने के बाद प्रभा को काम से हटा दिया गया था वहीं बच्चा चुराने वाली आरोपित महिला के तीन बच्चे थे जिनकी मौत हो चुकी थी पहले पती की भी मौत होने के बाद उसने दूसरी शादी की लेकिन कोई वालाद नहीं हुई ऐसे में अपनी सूनी गोद को भरने की इराद पार्ति जनता पार्टी की बीतर जमकर राजनेती चल रही है बोपाल के बीजेपी निताओं ने केंदरी संगिठन से साफ काए कि बोपाल से किसी लोकल वेक्ति को ही लोकसाब चुनाओ चुनाओ कि अवा के लिए टिकिट दिया जाये इन सभी नीटाओं ने पूर मुखमन्ति नीवास पर मीटिंग की और अपने फैसले से केंदरी नीत तुर को औगत करा दिया है बोबाल के बीजेपी नेताओं ने केंद्रे नेत्रत्व को आगहा कर साफ कह दिया है कि भोपाल से स्थानिय व्यक्ति को ही प्रत्याशी बनाया जाए बीजेपी के वरिष्ट नेताओं और पूर्व मुखमंत्री बाबुलाल गौर के निवास पर एक मीटिंग हुई बाबुलाल गौ से जब पूछा गया कि वीड़ी शर्मा को टिकेट दिया जा रहा है तो उन्होंने साफ कहा हम नहीं जानते उनको साफ कहा गया कि भौपाल से पहला हक तो आलोग संजर का है और दूसरा हक आलोग शर्मा का है बीजेपी के सूत्र बताते हैं कि नरेन सिंग तोमर और बीडी शर्मा ने भौपाल से चुनाव लड़ने की मंशा जाहिर की है इसके बाद भौपाल के बीजेपी नेता लामबंध हुए है उस नहा संगर्ष किया हुआ है और संगर्ष का परिणाम ठीकी निकलना चाहिए बाहर का कोई वक्ति आता है तो निश्चित रूप से तार्यकर्ताओं को भी और जनता को भी दोनों को असिविदा होगी एक जनप्रदीजी के जनता के बीच में को वैक्यूम खड़ा होगा बावुलाल गोर जी भारती जनता पार्टी के हमारे वरिश्टनेता हैं वे हमारे राजनितिक गुरू भी हैं भुपाल की राजनिति में हमने एक राजनितिक कारकरता के रूप में जब काम करना प्राण किया तो राजनिति की A B C D उन से ही सीखी है आज लोकसवा के चुना जिसने भोपाल की सरजमी के ऊपर दिन रात करके संगर्स किया हो एसे ही व्यक्ति को इस्थानी व्यक्ति को उम्मीद्वार बनाया जाए गौर के घर हुई इस मीटिंग के बाद साफ हो गया है कि भोपाल सीट को लेकर भाजपा अपनों से घिरती नजार आ रही है अब देखना होगा कि इतना विरोध होने के बाद बीजेपी का केंद्री ने तरफ किस बाहारी को या फेर इस्थानी प्रत्याशी पर ही दाव लग पंचाय सचिव भरत वर्मा किसान जगत यादव से 30,000 रुपे के रिश्वत की मांग कर रहा था यह रिश्वत वो प्रधान मंत्री आवास यूजना की किस्त डलवाने के एवज में मांग रहा था जिसकी शिकायत जगत यादव ने लोकायुक्त सागर से की थी शिकायत की आज लोकायुक्त की टीम ने चातरपुर सिविल लाइन थाना छेतर में चार हजार की रिश्वत लेते हुए सचिव को ग्रफतार कर लिया अ सब्सक्र लगे कुझ अ ने करतर में लिचा जिक रहा हैं मैं ने करेक्ड़ कर रहा है लोकाया इस बूहें ना दुन शेंच कोई अ दी तर्फॉरे ने पैसा दिया हुआ है जगत हियादों में कल एक सिकायद की थी ग्राम पंचायद कादरी जटरपूर के सच्यू भारत वर्मा दुआरा पदाम दंत्रियावास योजिना की किस निकालने की एवज में आशिजार इस्वत की मांग की जा रही है जिसको हमें तस्दीक किया तस्दीक करने पर सही पाया स पाये जाने पर आज ट्रेप की कारवई की गई और चार जार रुपे दिस्वत लेते वे भरत वर्मा सच्यू कादरी कदारी चतरपूर को आज हमें अन्य आतु पकड़ाए एक सामाजिक खबर भोपाल के बैरागर से रक्तधारा थेलिस्वीमिया सोशल वेलफेर सोसाइट के तत्वादान में थेलिस्वीमिया से पिड़ बच्चों के लिए एक शिवर का आज़न किया गया शिवर में निशुलक एच एल जाच के साथ वीलितों को माग रशन दी दिया गया संथिर्दाराम नगर में रक्तधारा थेलिस्वीमिया सोशल वेलफेर सोसाइटी भोपाल में थेलिस्वीमिया के बच्चों अवं उनके परिवार की निशुलक एच एल ए चाच शिवर का आज़न किया शिवर का आज़न गुलानी होस्पिटल संथिर्दाराम नगर पर किय शिविर में मुख्य रूप से डिली के डॉक्टर राहुल भार्गव एवं डॉक्टर विकास दुआ डॉक्टर राकेश गुलानी ने अपनी सेवान निशुलक दी डॉक्टर राहुल भार्गव ने थैलेसीमिया परिवार वालों को मारदर्शन देते हुए जानकारी दी शि अब हमारे यहां पे गट्थधारा थैलेसीमिया सोशल वेल्टेव स्टायटी के अंदर अगट थैलेसीमिया बच्चों के परिवार के लिए और बच्चों के लिए एचले कैम्प का और्गिनाइज कि आ गया था जो के बोन मेरो रांस्प्रांटेशन करने के पहले की एक प कारिकरम में मुख्य रूप से वरिष्ट नेता नरिश्क अंचंदानी पंचाय के अध्यक्ष साबू रुजवानी माधू चंदवानी सिंधू सेना अध्यक्ष राकेश कुकरेजा महेश खटवानी नंद डादलानी उपस्थित रहे कारिकरम का संचालन संतोष्ट जेठान है सोसाइटी के सचिन दीपक बासवानी ने बताया कि थैलसीमिया वच्चों का भी भारत देश में एक ही इलाज है जो की बोन मेरो है और वो बोन मेरो तब होती है जब किसी का HLA किसी से मैच होता हो कैम्प में 160 लोगों का LHA हुआ यह है चांच जर्मनी में होती है हमारे हैं कहा गया है कि परहित सरस धर्म नहीं भाई अई सब उसी की मिसाले हैं कि लोग सेवा भाव में लगे रहते हैं फिलाल वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी खबरों का सेजिसला जारी रहेगा आप देख रहे हैं तखल नियूड मैं कोस्ट कार्ड नहीं पर समंदर पर होने वाली हर हरकत पर मेरी नजर है I'm not a sniper पर देश के दुश्मनों को बेजज़क शूट कर सकती हूँ मैं कोई पुलिस या आर्मी ओफिसर नहीं पर अगर मुझे किसी पर शक आए तो उसकी पूछता आज मैं अच्छी दरह से कर सकता हूँ ये कोई चेक पॉस्ट नहीं पर यहां से हर गलत काम करने वालों को रोक सकता हूँ कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए हमें किसी वर्दी, ओहदे या तजुर्वे की जरुरत नहीं जहां हो वहीं से देश की सुरक्षा की जिम्मेदारी निभाएं देश का सच्चा सिपाही बने जैहिंद आप देख रहे हैं तखल न्यूज अब खबर बुंदिल खंड इलाके से शिकारियों के फंदे में फसे भालू को बमुश्किल रेस्कू करते हैं चंदरनगर पुलिस को खबर मिली कि एक खेट के पास भालू फंदे से फखा हुआ हैं आनंफानन में वन विभाक को यह खबर दी गई पन्ना टाइगर रिजर्वी की स्पेशल रेस्क्यू टीम भालू का रेस्क्यू करने घटना इसकल पर पहुची और चंदरनगर पुलि इसे शक्य द्वारा गंज से भिहोश किया गया उसके बाद उसे जाली में बांद कर सुरक्षे तरीके से रेस्क्यू टीम ने फिंजरे में बंद कर दिया इस भालू को पन्ना नैशनल पार्क में छोड़ दिया गया आज सुबर लगवग पहुने साथ बुजे इस पता कला कि सुरेपूरा गाउं से लगए खेत में नर भालू को पंदे में लगाव पाया गया है तदकाल पन्ना टाइगरिजर्ट से एस्पेसिलिस्ट को रिस्क्यू टीम है उसको पुलाया गया पन्ना टाइगरिजर्ट के सभी वनमले में इसमें बारिस्ट्री सहयोग से उस बालू पर नूप्त करा लिया है और उसे सुरक्टी दस्तल पर छोड़ने के ले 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 जा रहा है हालू स्वस्थ है कोई करह के इंजरी नहीं हुए घटना इस्तल से भालू के फसने वाले फंदे और शिकार के काम में आने वाली सामगरी को जब किया गया है इस बारे में खेत मालिक से भी पूश्टाश की जा रही पन्ना नेशनल पार्क के वफट जोन में आने वाले इस छेतर में पन्ना टाइगर रिजर्व केज से जानवर आ जाते हैं जिसका शिकारी इंदिजार करते हैं ऐसे फंदे जंगली सुरों हिर्णों को फसाने के लिए लगाए जाते हैं यह फंदा इतना मजबूत होता है कि एक बार जानवर इसमें फस जाये तो उसका निकलना मुश्किल ही नहीं नमुम्किन हो जाता है मद्द पर देश में कमला सरकार आने के बाद किसानों की मुशिबत हैं कम होने की बजाए और बढ़ गई हैं किसानों को जब चार मेने से धान की फसल का भूठान नहीं मिला तो किसानोंने संबन्दे दफतर में ताला बंदी कर दी किसान परेशान है, ना अधिकारी उनकी सुन रहे हैं और ना सरकार, रहटी तहसील के ग्राम बाया के किसान अपने धान के भुकतान के लिए अधिकारियों से ले कर मंत्री तक कोई शिकायत कर चुके हैं, लेकिन उनकी सुनने वाला कोई नहीं है, सोसाइटी बैंक ने विगत भुक्तान नहीं किया गया तो मजबूरन उन्हें आंदोलन करना पड़ेगा तो करमचारी आधीकारी लोग हमें धमकाते कि तुमर पर कारवाई हो जाईगी विजे वर्गी बुद्धनी से बिनांक बेनीजर साब को सिकात करी तो वो करें कारवाई हो जाए खिसान को बंद करवा देंगे आदिवासी समधाय के लोगों ने भगोरिया पर सापता एक हाट के रूप में डोल धमाके वा रंग गुलाल के साथ दुमधाम से मनाया आदिवासी धोल और मांदल की थाप पर जम करते हैं इसमें बारेला समाज के महिला पुरुषवा बच्चे अपनी पार्यम परिक्वा आदिवासी धोल और मांदल की थाप पर जम करना चे आदिवासी अंचल में भगोरिया पर्व की धूम मची हुई है बिछले एक सकता से जारी यह पर्व अब अंतिम चरण में पहुँच चुका है आखरी दिन में लोगों का उच सहाभी चरम पर दिखाई दे रहा है होली से एक सकता पूर्व के साफ्ताहिक हाट को भगोरिया पर्व के रूप में मनाये जाता है आदिवासी बारेला समाज के लोग अपने अपने घर से पारंपरिक वा समाजिक भेश भूशा धारन कर एक दूसरे को गुलाल लगाते हुए धोल वा मांदल किथा पर्व बहुत खास होता है इसमें इन लोगों का उटसा चरम पर देखा जा सकता है रहटी तैसिल छेतर के आसपास के लगभग 40-50 गाओं के लोग बड़ी संख्या में शामिल हुए हैं ये थी हूली की मस्ती और इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही आपको हूली की बहुत बहुत शुप कामला है आप देखते रहे हैं दखल न्यूज दखल आपकी हक में नमस्कार आप देख रहे हैं दखल न्यूज